साउथ सुपरस्टार प्रभास जल्द ही अपनी फिल्म Adipurush लेकर सिनेमाघरों में पहुंचने वाले हैं। सुपरस्टार प्रभास की फिल्म Adipurush का टीजर कुछ वक्त पहले ही रिलीज हुआ था। तानाजी फेम निर्देशक ओम राउत की इस फिल्म का टीजर सामने आते ही विवादों में घिर गया। महज एक दशमलव पैंतालीस मिनट के इस फिल्म के टीजर में सैफ अली खान के रावण लुक और हनुमान के लुक को लेकर सोशल मीडिया पर बवाल छिड़ गया। सैफ अली खान और हनुमान के लुक्स को देखने के बाद लोगों ने मेकर्स पर रामायण का इस्लामीकरण करने तक का आरोप लगा दिया। इसके बाद रामानंद सागर की रामायण के पात्र सुनील लहरी और दीपिका चिखलिया भी अपना विरोध जता चुके हैं। अब शो में प्रभु श्री राम का किरदार निभाकर लोकप्रियता हासिल कर चुके Arun Govil ने भी Adipurush पर अपना बयान दिया है। टीवी के रामायण के प्रभु श्री राम उर्फ Arun Govil ने अब इस मुद्दे पर अपनी राय रखी है। Arun Govil ने अभी तक फिल्म Adipurush के टीजर पर बात नहीं की है। अब उन्होंने यूट्यूब पर इस फिल्म के टीजर पर बात करते हुए कहा, रामायण, महाभारत, श्रीमद् भागवत जैसे जितने भी हमारे ग्रंथ और शास्त्र हैं, ये हमारी संस्कृति और धार्मिक धरोहर है। ये हमारी संस्कृति है, हमारी जड़ है। सारी मानव सभ्यता के लिए ये नींव के समान है। ना तो नींव को हिलाया जा सकता है, ना ही इसे बदला जा सकता है। नींव या जड़ से किसी भी तरह का खिलवाड़ या किसी भी तरह की छेड़छाड़ बिल्कुल भी ठीक नहीं है। हमें इन्हीं शास्त्रों से संस्कार मिलते हैं, जीवन का आधार मिलता है। धरोहर ही हमें जीने की कला सिखाती है। हमारी संस्कृति विश्व की सबसे प्राचीन संस्कृति है। हमारी हर पीढ़ी इसे युगों युगों से आत्मसात करती आ रही है। Arun Govil ने कहा, हमारी धार्मिक मान्यताओं को और भी पुष्ट किया है इस महामारी ने। करीब ढाई साल पहले जब कोरोना काल में रामायण प्रसारित हुई थी तो इसने विश्व रिकॉर्ड बनाया था। आप सभी जानते हैं, हम जानते हैं कि ये बहुत बड़ा संकेत है हमारी धार्मिक मान्यताओं का। 2020 में हमारी युवा पीढ़ी ने भी रामायण देखी और 35 साल पहले बनी हमारी रामायण को पूरी श्रद्धा के साथ देखा, समझा और आत्मसात किया। Arun Govil ने कहा कि आज जो लोग उनसे मिलते हैं उनमें से ज्यादातर लोग युवा पीढ़ी के हैं। Arun Govil ने साथ ही राम मंदिर बनने का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि खास बात यह है कि राम मंदिर हमारी सभ्यताओं को ध्यान में रखकर बनाया जा रहा है। Arun Govil ने Adipurush के मेकर्स पर निशाना साधते हुए कहा, हमें अपनी परंपराओं से ना तो खिलवाड़ करना चाहिए, ना किसी को करने देना चाहिए। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।